Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग Delhi Police Driver Interview का क्लास देखने वाले हैं और इस क्लास में हम लोग जो इस क्लास को हम लोगों ने दो पार्ट में बांटा है। तो कौन कौन सा है देखिए, जो सिलेबस दिया गया है यहाँ भी आपको दो पार्ट में दिया गया है। पार्ट वन है जो कि नॉलेज ऑफ ट्रैफिक साइन यानी कि यातायात संकेत हो गया, ड्राइविंग रूल्स यानी कि ड्राइविंग नियम हो गया, ड्राइविंग करने का नियम हो गया, जैसे लाइक लेन बदलना, लेन ड्राइविंग हो गया, ओवरटेकिंग हो गया, तो ये ओवरटेकिंग कैसे करते हैं, तो ये सब आपसे पूछा जाएगा। और ये 25 मार्क्स के पूछे जाएंगे जो कि 12.5 मार्क्स लाना अनिवार्य है, यानी कि 25 नंबर में आपको बारह दशमलव पाँच, पाँच नंबर लाना अनिवार्य है। अगर बारह दशमलव पाँच की जगह बारह भी नंबर आ जाता है ना, तो वहाँ पर आप फेल हो जाइएगा। तो आपका, आपको अगर भले ही रिटन एग्जाम में सत्तर प्लस क्यों ना स्कोर किए हैं, वहीं पे आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो इसलिए मेहनत अभी से करना है। इसमें ये नहीं, ये नहीं हो कि सारे मेहनत पानी में चला जाए। रिटन एग्जाम का भी, फिजिकल का भी, ड्राइविंग टेस्ट का भी, ऊपर जो ड्राइविंग टेस्ट है उसका भी ये इंटरव्यू के चक्कर में। तो इसलिए इंटरव्यू का तैयारी प्रॉपर तरीका से करना है। तो Study with Crazy Guru पे देखिए पार्ट वन का भी क्लास चला है, पार्ट टू का भी चला, प्ले लिस्ट बना हुआ है, वहां जाके आप देख सकते हैं। ओके, उसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डलवा देंगे। तो देखिए इसमें है कि 25 मार्क्स ये और ये सेक्शन वन और सेक्शन टू है, तो सेक्शन वन से भी 12.5 मार्क्स लाना अनिवार्य है और सेक्शन टू से भी। तो उस, इसी का आज हम लोग जो क्लास देखेंगे वो सेक्शन टू से देखेंगे। तो इसमें विषय सूची तैयार किया गया है, लेकिन हम आप लोगों को ये नंबर क्यों दिखा रहे हैं, देखिए ये शशि कुमार के नाम से सेव कर लीजिए, कोई भी डाउट होगा तो इस नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं। ओके, उसके बाद क्या है कि ये विषय सूची दिख, दिख रहा है, ये अपना बुक का है, अपना बुक बोले तो ई बुक। अब देखिए आप लोग तो कोई चंडीगढ़ से है, कोई पंजाब से है, कोई राजस्थान से है, जगह जगह से फॉर्म अप्लाई किए हैं, क्योंकि ये Delhi Police Driver SSC इसका एग्जाम लिया था, सेंट्रल लेवल पे था, तो सभी जगह तो अपना बुक पहुंचाना संभव है नहीं, तो ई बुक का जुगाड़ किया गया है। क्या चीज़ का? ई बुक का। अब ये बोलिएगा सर ई बुक क्या है, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको ई बुक दिया जाएगा, जो बुक है पहुंचाया जाएगा, जो कि पहुंचाया नहीं, आपको व्हाट्सअप के माध्यम से सेंड किया जाएगा, जो कि ये सेक्शन वन, पार्ट वन और पार्ट टू दोनों के लिए। ये मत सोचिएगा सर पार्ट वन का ही दीजिएगा क्या, और ये जो विषय सूची देख रहा है ये पार्ट वन का सिलेबस है, पार्ट टू का अलग है। ओके, तो पीडीएफ आपको सेंड किया जाएगा। सर इसका प्राइस भी लगेगा क्या? हाँ, मेंटेनेंस चार्ज आपसे लिया जाएगा। मेंटेनेंस चार्ज बोले तो देखिए ये ई बुक आपको सेंड किया जाएगा तो उसमें पासवर्ड रहेगा, पासवर्ड में आपका, आप जो चाहोगे वो रहेगा, आपका मोबाइल नंबर भी हो सकता है, आपका नाम भी हो सकता है, आपका डेट ऑफ बर्थ भी हो सकता है, तो आप, आपका मोबाइल नंबर भी हो सकता है। ओके, तो वो पासवर्ड लगा के और वो आपको सेंड किया जाएगा ये पीडीएफ। और क्या है कि अगर मान लीजिए कल के डेट में पीडीएफ डिलीट हो गया, एग्जाम नहीं, मतलब इंटरव्यू अभी तक नहीं हुआ है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका नंबर यहाँ पे सेव कर लिया जाता है। आप भी जो पेमेंट कीजिएगा ना तो उसका स्क्रीनशॉट रखे रहिएगा, उसके बाद आपको वो पेमेंट स्क्रीनशॉट हमें भेजिएगा, मैं आपको फिर से रिसेंट ई बुक सेंड कर दिया जाएगा। ओके, और ये नहीं दोबारा पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, और सर पेमेंट तो बता दीजिए, देखिए हंड्रेड रुपीज़ है, लेकिन अभी ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, मात्र एट्टी रुपीज़ में मिल रहा है, लेकिन ये सीमित समय तक है, उसके बाद फिर हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा। इसमें आपको तीन पीडीएफ दिया जाएगा। बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिनको दो पीडीएफ दिया गया है और एक पीडीएफ सेंड कर दिया जाएगा। एक पीडीएफ इसलिए थोड़ा लेट से सेंड किया जाता है ताकि दो पीडीएफ पढ़ लीजिए, उसके बाद फिर अगर तीनों एक साथ दे देंगे तो ज़्यादा लगने लगेगा ना, तो इसलिए। और देखिए इसमें सिलेबस देखे हैं तो इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, सब पढ़े हैं, केवल रिकॉल करना है। रिकॉल बोले तो याद करना, ये सब आप लोग जानते हैं, लेकिन इंटरव्यू में कैसे बोलना है ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। तो चलिए आज का जो क्लास स्टार्ट करते हैं, और पेमेंट कैसे करना है इसी नंबर पर गूगल पे या फ़ोन पे नंबर आप कर सकते हैं। तो आज का क्लास कैसे, देखिए जो यूनिट वन और यूनिट टू हो चुका है, कल ही यूनिट टू समाप्त किए थे पिछला वीडियो में। तो आज हम लोग देखेंगे यूनिट, देखिए यूनिट थ्री और यूनिट फोर ये बाद में करेंगे, अभी हम लोग पहले देखेंगे यूनिट फाइव। ये क्या है, ड्राइविंग के मूल बातें, इंपॉर्टेंट है, वीवीआई जितना स्टार देना है इस वीडियो को, इस जो क्लास है उसको दे सकते हैं। आप बोलिएगा सर ऐसा क्यों, क्योंकि वहां आप आपसे सबसे पहले ड्राइविंग के बारे में पूछा जाएगा ना, तो ड्राइविंग का जो इंपॉर्टेंट बातें हैं, जैसे एक अच्छे चालक के क्या गुण होना चाहिए, ड्राइविंग चेकलिस्ट क्या है, सुरक्षित ड्राइविंग के नियम क्या है, जो ड्राइविंग रूल्स है ये इसी में आता है, कोना काटना क्या है, सड़क पर शिष्टाचार क्या है, सुरक्षित सुरक्षित ड्राइविंग के नुस्खे क्या है, मुड़ने का संकेत क्या है, गति सीमा क्या होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन बार बार हर एक अभ्यर्थी से पूछा ही जाएगा, पूछा ही जाएगा। तो इसलिए ये जो यूनिट अभी बता रहे हैं ना, यूनिट यूनिट को हल्का में मत लेना है, हल्का में ले लीजिएगा तो फिर इंटरव्यूअर आपको हल्का में ले लेगा, तो इसलिए अभी से आपको प्रिपेयर रहना है। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं। तो आज हम लोग यूनिट फाइव में एक अच्छे चालक के गुण के बारे में देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले एक अच्छे चालक के गुण क्या है, जैसे ड्राइविंग के मूल बातें क्या है, ये हम लोग देख लेते हैं। देखिए मोटर मोटर वाहन मोटर वाहन चालक के रूप में यह जरूरी है कि ड्राइविंग करते समय कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं को समझे और उससे परिचित हो। तो वो पहलू क्या है, तो वही समझाने आए हैं ना, टेंशन मत लीजिए। वो ये वो सरल बातें हैं जिनका पालन सुरक्षित और रक्षात्मक ड्राइविंग के लिए अत्यंत आवश्यक है। यानी कि देखिए आप जब ड्राइविंग करते हैं ना, तो वहाँ पर तो आपका तो जीवन खतरा, मतलब अगर खतरनाक ड्राइविंग करते हैं, ऐसे तो ये नहीं ना बोलेंगे जो ड्राइविंग करते हैं सबका जीवन खतरा में ही रहता है, ऐसा नहीं है। जो खतरनाक ड्राइविंग करते हैं उनके लिए बोल रहा हूँ, जो वो उनका जीवन तो डेंजर जोन में रहता ही है, खत, खतरा में रहता ही है। साथ में जो सड़क पे रहते हैं, जो और दूसरे आदमी गाड़ी चलाते हैं, तो उनका भी जीवन जो खतरनाक ड्राइविंग करते हैं वो उनका भी जीवन खतरा में डाल देते हैं। तो इसलिए ये बातें जान लेना जरूरी है और जो यातायात का नियम है वो पालन करना अति आवश्यक है। और रक्षात्मक ड्राइविंग अत्यंत आवश्यक, रक्षात्मक ड्राइविंग यानी कि आप अपने को भी रक्षा कीजिए और सामने जो दूसरे वाहन जा रहा है या सड़क पे लोग चल रहे हैं उनका भी रक्षा कीजिए। ओके, सबका जो जीवन है महत्वपूर्ण है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये चीज। तो उसके बाद देखिए आज का एक अच्छे चालक के गुण इंपॉर्टेंट है। एक अच्छे चालक के तीन गुण होना चाहिए, वहां पूछ लिया जाएगा और ये आपको बताना है। और ऐसे बताइएगा ना, ऐसे रैंडमली कुछ कुछ बता दीजिएगा तो इंटरव्यूअर भी आपको समझ जाएगा जो ये पढ़ा नहीं है, बस हमको मूर्ख बना रहा है। तो आपको मूर्ख नहीं बनाना है। वहां पे जैसे ही बोलेगा जे बताइए जे एक अच्छे चालक का क्या गुण होना चाहिए, तो आप क्या बोलिएगा, तीन गुण होना चाहिए, पूर्वानुमान, उसके बाद एकाग्रता और सकारात्मक दृष्टिकोण। अब बोलिए वही पूछ देगा ये तीनों क्या है, और तो आपको फिर जवाब देना पड़ेगा। जवाब देना पड़ेगा क्या, देखिए पूर्वानुमान क्या है, तो पहले उससे पहले ड्राइविंग करते समय हाथ व आंखों के बीच समन्वय तथा सजगता महत्वपूर्ण होती है। बिल्कुल सही बात है, आपका हैंड वहां पे प्रॉपर वर्क करना चाहिए। आंख, आंख बोले तो प्रो आपका जो दृष्टि है, दूरदृष्टि है, इमेजिनेशन पावर है, वो अच्छा होना चाहिए ताकि कोई दुर्घटना ना हो चुके हो सके। यानी ये देखिए कि आगे घटना क्या होने वाली है, मतलब आगे से गाड़ी आ रही है तो वो क्या-क्या करने वाली है, तो आप पहले से ही आप एक्टिव हो जाइए। तो ये बोलना चाह रहा है। तो पूर्वानुमान, पूर्वानुमान क्या है, एक अच्छे चालक के लिए अपने आसपास के यातायात, विभिन्न संकेतों व चिन्ह चिन्हों तथा अन्य वाहन चालकों की गतिविधियों को पूर्णा पूर्वानुमान लगाना अति आवश्यक है। यानी कि आप अपने वाहन को नहीं, आपको ये भी देखना है कि सामने वाला वाहन अगर वहां से आ रहा है तो उसका क्या एक्टिविटी होना चाहिए, तो वो एक्टिविटी के अनुसार आप सुरक्षित अपने आप को कीजिए। मान लीजिए वो अनकंट्रोल में आ रहा है, कोई कोई वाहन है जो कि खतरनाक वाहन ड्राइवर है जो कि खतरनाक तरीका से आ रहा है, तो आपको क्या करना है, वहां पे उससे टक्कर नहीं, उससे लोहा नहीं लेने जाना है। आपको यही करना है कि साइड में कहीं प्रॉपर पहले साइड करके और खड़ा हो जाना है, उसको निकल जाने दीजिए, क्योंकि वहां पे उसका तो जान का खतरा है ही, साथ में आपका भी जान का खतरा हो सकता है, तो इसलिए वहां पे ध्यान आपको ही रखना है। ओके, उदाहरण के लिए यदि सड़क के किनारे कोई बच्चा खेल रहा है, हाँ, और ये भी पैदल यात्री को भी ध्यान रखना है, ये नहीं कि केवल वाहन चालक को ही ध्यान रखना है, पैदल यात्री को भी ध्यान देना है। सपोज कोई सामने से सड़क पार कर रहा है तो उसको उस पर ध्यान देना है कि हाँ सड़क पार कर रहा है, तो अगर मान लीजिए आप, आप खुद ब्रेक गाड़ी को स्लो कर लीजिए। ओके, तो ध्यान रहे, अगर स्कूल है तो स्कूल के अनुसार गाड़ी स्लो में वहां से निकालिए, स्पीड में निकालने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, उदाहरण के लिए यदि सड़क के किनारे कोई बच्चा खेल रहा है तो सहज अनुमान लगाया जा सकता है कि वह अचानक सड़क पे आ सकता है, जो बताए थे। मान लीजिए स्कूल है, स्कूल गेट है सड़क के किनारे, तो हो सकता है बच्चा ही तो है, कभी भी वो बाहर निकल सकता है या प्ले ग्राउंड है तो प्ले ग्राउंड है, प्ले ग्राउंड में कोई बच्चा खेल रहा है तो ये भी हो सकता है वहाँ से बच्चा है मतलब फुटबॉल खेल रहा है, फुटबॉल खेलते खेलते मतलब रोड पे आ जाता है, तो वो फुट उसका आकर्षण का फुटबॉल पे रहेगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है जो आगे प्ले ग्राउंड है तो आपको धीरे हो चलना है कि ऐसा ना हो कि बच्चा खेलते खेलते सड़क पे आ जाए। ओके, तो ये चालक के लिए अनपेक्षित परिस्थिति हेतु तैयार रहना बेहद जरूरी है। ये मतलब यहाँ हम उदाहरण के लिए दे रहे हैं, लेकिन आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि मतलब आ, आगे जो इमेजिनेशन पावर, एक Driver को इमेजिनेशन पावर अच्छा रखना पड़ता है, तब आप कभी भी एक्सीडेंट नहीं कीजिएगा। अगर इमेजिनेशन पावर मतलब क्या इमेजिनेशन पावर अगर खो देते हैं वहाँ पे तो आप एक्सीडेंट, आपकी एक्सीडेंट करने की संभावना बढ़ जाती है। तो चलिए उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। एकाग्रता। एकाग्रता क्या है? सड़क पर अपना ध्यान केंद्रित रखें और संभावित रुकावटों के प्रति सजग रहे। ओके, तो ये मतलब कि सड़क पे अगर आप चल रहे हैं तो वहाँ पे क्या है कि ध्यान को केंद्रित रखना है, संभावित रुका रुकावटों के प्रति सजग रहना है। जो भी रुकावटें आने वाली है, मान लीजिए कि वहाँ पे चौराहा है, तो चौराहा पे ये भी हो सकता है कि गाड़ी कहीं से रैंडमली आ सकती है, तो वहाँ यहाँ भी इमेजिनेशन पावर आ गया कि अगर मान लीजिए आप यहाँ से जा रहे हैं तो आपको ये सोच के चलना है कि गाड़ी ये चौराहे पे कहीं से भी किसी भी स्पीड में आ सकती है, तो वहाँ पे आपको सजग रहना है, एका एकाग्रता रहना है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, इसको बोलता है। और उसके बाद क्या है, और चालक को चाहिए कि अच्छी तरह से विश्राम करे, शांत मन से वाहन चलाए, किसी भी सूरत में शराब अथवा किसी दवा प्रभाव में ड्राइविंग कदापि न करे। ओके, तो अब ये क्या है, देखिए कभी-कभी होता है कि कोई Driver अगर दूर जाना रहता है, जैसे किसी को मान लीजिए दिल्ली से मुंबई जाना है, दिल्ली से मुंबई जल्दी पहुंचने के चक्कर में वो सही से सो नहीं पाते हैं और क्या कर ड्राइविंग करते चले जाते हैं, तो ये सही बात नहीं है। आपको प्रॉपर एक मतलब मान लीजिए आपके क्षमता के अनुसार मान लीजिए तीन घंटा या चार घंटा आप ड्राइविंग करते हैं तो कहीं रोक के एक से दो घंटा आराम कर लीजिए, फिर ड्राइविंग कीजिए। मतलब वो डिपेंड करता है जे Driver मतलब कितना सह सकता है। ये नहीं कि मतलब दो रात से जगे हैं बस वहाँ पहुँचना है, जा रहे हैं जा रहे हैं, तो वो डेंजर जोन में चला जाएगा वो। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद नशा भी नहीं करना है। अब नशा के लिए मतलब क्या है कि अपराध है नशा, जो देखिए धारा मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी है, उसके अंतर्गत धारा एक सौ पचासी के अंतर्गत आपको अगर नशा में रहते हैं तो आपको फाइन मतलब देना पड़ सकता है। तो क्या, और नशा कैसे चेक किया जाता है, मान लीजिए रक्त अगर आप नशे में हैं, जैसे सेंसर लगा रहता है, आप तो सेंसर के माध्यम से होता है, लेकिन अगर ज़्यादा नशा मतलब होता है, जो कभी-कभी केस होता है कि जो हाई लेवल पे पहुंच जाता है, तो उनको कैसे चेक किया जाता है, रक्त के प्रति 100 एम एल में अगर मान लीजिए थर्टी मिलीमीटर सौ एम एल में, सौ एम एल रक्त एम एल में, एम एल में अगर तीस मिलीग्राम, मिलीग्राम है, ओके, एम जी, तीस एम जी मिलीग्राम अल्कोहल की मात्रा पाया जाता है। ये देखिए मिलीलीटर है रक्त के, और इतना में तीस एम जी अगर मान लीजिए कि अल्कोहल की मात्रा पाया जाता है तो आपको न, अगर तीस मिलीमीटर या उससे ज़्यादा अल्कोहल की मात्रा पाया जाता है तो आपको नशे के हालत में वहाँ पे मतलब बोला जाएगा कि आप नशे में हैं। और ये अब तो क्या है कि सेंसर आ गया है, तो जैसे फूक मारते हैं ना तो फूक से भी वहाँ पता चल जाता है, तो तरह तरह के डिवाइस आ गया है। लेकिन यहाँ पे जो मेन है वो सौ एम एल में अगर, और ये सबका जो बेसिक है बनावट है यही है, सौ एम एल जो ब्लड है उसमें से तीस एम जी अगर अल्कोहल की मात्रा पाया जाता है, या सूखा नशा भी कितना करते हैं, जैसे अफीम हो गया, चरस हो गया, ये सब भी बहुत सारे लोग करते हैं, तो इस हालत में अगर आप पाए जाते हैं तो आपको नशा में माना जाएगा और आप पे जुर्माना भी लगेगा। देखिए इसमें क्या है, प्रथम जुर्माना है जिसमें कि अगर छः महीने तक की सजा या दस हजार रुपये की जुर्माना हो सकता है, या तो छः महीने का सजा होगा, नहीं तो दस हजार रुपया, नहीं तो दोनों भी हो सकता है। ओके, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर बार बार अगर ये छः महीने के भीतर अगर फिर से दोबारा आप पकड़े जाते हैं नशे के हालत में, तब क्या किया जाएगा, फिर आपको वहाँ पे दो वर्ष की सजा या पंद्रह हजार रुपये, यानी कि छः महीने के अंदर अगर दोबारा पकड़े जाते हैं तो वहाँ पे आपको दो वर्ष की सजा, दो वर्ष की सजा और पंद्रह हजार रुपये। अगर वही एक बार फर्स्ट टाइम पकड़े जाते हैं तो छः, छः, छः महीने की सजा या दस हजार रुपये। ओके, ध्यान रखिएगा। और याद रखिएगा, खतरनाक ड्राइविंग करते हुए या नशे में अगर आप पकड़े जाते हैं तो बिना वारंट के ही पुलिस, जो ट्रैफिक पुलिस है या कोई भी पुलिस है, वो गिरफ्तार कर सकती है। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे वहां पे पूछा जाएगा, क्योंकि आप पुलिस, पुलिस ड्राइवर का इंटरव्यू देने गए हैं, तो पुलिस ड्राइवर का इंटरव्यू देने गए तो ये पूछा भी जाएगा, जो बताइए जे किस धारा के अंतर्गत बिना मतलब वारंट के गिरफ्तार हो सकता है, तो धारा एक सौ चौरासी और धारा एक सौ पचासी। चौरासी क्या है, एक सौ चौरासी है, एक सौ, धारा एक सौ चौरासी है जिसमें कि खतरनाक ड्राइविंग के परिस्थिति में आप ड्राइविंग करते हैं, और एक सौ पचासी क्या है जो कि नशे के हालत में आप ड्राइविंग करते हैं तो बिना वारंट के आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये चीज। उसके बाद अब क्या है, तीसरा क्या है, सकारात्मक दृष्टिकोण। ये क्या है, वाहन चलाते समय सकारात्मक रवैया बहुत जरूरी है। ये क्या है, एक जिम्मेदार चालक बने तथा सड़क के अन्य उपयोगकर्ताओं के प्रति शिष्टाचार दिखाए। यानी ये है कि आपको जिम्मेदारी हर एक आप मान लीजिएगा, ये सोचिएगा कि मैं क्यों जिम्मेदारी, जिम्मेदारी लूँ, ये सारा मतलब ए, समाज मतलब इस सड़क पे चल रहा है, पूरा दुनिया चल रहा है, तो मैं क्यों जिम्मे, केवल आपको ये सोचने से नहीं, सारा इसी तरह सोचने लग जाएगा तब तो इंट्रोपी वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो इंट्रोपी नहीं ना क्रिएट करना है, तो वहाँ पे क्या करना है आपको, बस ये करना है कि आपको अपना जिम्मेदारी खुद लेके चलना है। हर एक ड्राइवर, आप हो या कोई भी ड्राइवर हो, उसको भी रियलाइज कराइए जो ड्राइविंग करते हैं तो आपका जिम्मेदारी खुद लेके चलना है, और जो भी जो सड़क शिष्टाचार नियम है वो आपको पालन करना है। ओके, आक्रा आक्रामक रवैया सुरक्षित और जिम्मेदार ड्राइविंग के अनुकूल नहीं है। यानी कि आक्रामक रवैया, यानी कि आप ऐसा नहीं कि खतरनाक स्थिति में खतरनाक ड्राइविंग किसे कहते हैं? खतरनाक ड्राइविंग उसे कहते हैं जो कि लाल बत्ती को पार कर जाए, यानी कि लाल बत्ती है वो पार कर गया, या स्टॉप चिन्ह का उल्लंघन कर, यानी कि उल्लंघन करते जा रहा है। खतरनाक तरीके से वाहन चलाना, एकदम मतलब ऐसा ऐसा तरीका से वाहन चलाना जो मतलब न सोचने योग्य, जिससे आपका भी जान का खतरा हो और अगर मान लीजिए आप चल रहे हैं रोड पे तो आपका भी जान का खतरा हो जाएगा वहाँ पे, या कोई आदमी है उसका भी जान का खतरा हो जाएगा, और जो चला रहा है ड्राइवर है उसका तो जान का खतरा है ही। तो ये ध्यान रखिएगा। सभी परिस्थितियों में शांत रहे। ड्राइवर है तो आप शांति बनाए रखें, क्योंकि patience, patience is the key of success, driver के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए आप ड्राइविंग करते हैं तो पैसेंस बना के रखना है, ओके। उसके बाद आक्रामक चालकों के साथ प्रतिस्पर्धा या गुस्सा करने की बजाय उन्हें आगे जाने दे। यानी कि कोई कोई ऐसा होता है जो ओवरटेकिंग के चक्कर में रहता है, हमेशा देखते हैं कि ये मतलब एक दो ऐसा गाड़ी वाले मिल जाते हैं जो ये पता नहीं वो मतलब वो उस जगह पे पहुंच के क्या मतलब ये करना चाहते हैं, जो स्पीड इतना मतलब जानबूझ के ओवरटेक करेंगे। तो वैसा अगर स्थिति आए ना तो आप उनको क्या कीजिए, साइड दे दीजिए और उनको निकलने दे दीजिए। ये नहीं कि उनको मतलब ये दिखाने लगिए कि मैं भी ड्राइवर हूँ, मैं भी स्पीड चला सकता हूँ, ऐसा नहीं। ये ड्राइविंग का शिष्टाचार नहीं है। आपको अगर शिष्टाचार ड्राइविंग करना है तो आपको अगर मान लीजिए कोई ओवरटेक खतरनाक तरीके से ड्राइविंग कर रहा है तो उसको आगे निकलने दीजिए, उसको एक दिन न एक दिन रियलाइज हो जाएगा, ओके। तो ध्यान रखिएगा। तो ये सकारात्मक दृष्टिकोण है। तो ये देखिए, ये आज हम लोग एक अच्छे चालक के गुण होगा जो कि पूर्वानुमान, यानी कि इमेजिनेशन जिसको बोलते हैं, इमेजिनेशन सही से करना, यानी कि आगे कुछ क्या हो सकता है उस पे फोकस करना, ओके। उसके बाद एकाग्रता, एकाग्रता मतलब कि आप ये ना कि नशे के हालत में हो या नींद में गाड़ी चला रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो दूसरा हो गया पूर्वानुमान में क्या बोलिएगा, जो कि इमेजिनेशन सही रखना है कि आगे कुछ भी हो सकता है तो उस पर अपने को कंट्रोल रखना है। स्कूल है तो स्कूल से बच्चा निकल सकता है, प्ले ग्राउंड है तो वहां से बच्चा खेलते हुए सड़क पे आ सकता है, ये सब हो गया। या आगे चौराहा है तो सड़क पे रैंडमली कहीं से भी गाड़ी आ सकती है। उसके बाद एकाग्रता, एकाग्रता यानी कि नशे के हालत, हालत में ड्राइविंग नहीं होना चाहिए, या ए, जब मतलब आप नींद में है तो विश्राम करके तब गाड़ी चलाइए। सकारात्मक दृष्टिकोण, सकारात्मक दृष्टिकोण यानी कि शिष्टाचार बनाए रखिए। जो शिष्टाचार का नियम है सड़क ओवरटेकिंग, मतलब ओवरटेकिंग करना चाहिए, नहीं बोलना चाहिए ओवरटेकिंग नहीं करना चाहिए, करना चाहिए, लेकिन उसका भी नियम है, बताएंगे क्या नियम है और क्वेश्चन आपसे पूछा भी जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन, ओवरटेकिंग का नियम पूछा जाएगा। तो ये सकारात्मक दृष्टिकोण में ही आ जाता है, ओवरटेकिंग हो गया, जो भी ड्राइविंग रूल्स आ जाता है ये सकारात्मक दृष्टिकोण में आ जाता है। तो चलिए आज का जो वीडियो है यहीं हम लोग रहने देते हैं। और देखिए इस तरह सारा देखिए है ना, ए, सुरक्षित ड्राइविंग के नियम 5.3 में इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ लिए जाएंगे। दो सेकेंड का नियम क्या है, उसके बाद क्या है टा-, टायर एवं ए, टारमक ए, नियम क्या है, ये सब आपसे पूछा जाएगा। क्या नियम है जो एम एस एम नियम क्या है, तो ये सब नियम हम पढ़ाएंगे। ऐसे नहीं कि केवल आप लोगों को मतलब ऊपर ऊपर नहीं उड़ाएंगे, सारा एकदम बताए ना। जो ये इंटरव्यू है ना, इंटरव्यू का तैयारी कराने का जिम्मेदारी है जो Study with Crazy Guru ले रहा है। तो इसलिए ना बोल रहे हैं, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो आपका दोस्त है, जो फ्रेंड है, जो कि Delhi Police Driver Interview exam निकाल के ये इंटरव्यू का तैयारी करना चाह रहा है, तो उनको हमारे चैनल से जुड़िए, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए। इमोशन है ये SCG ग्रुप है जो Driver के लिए इमोशन है, चाहे बिहार पुलिस Driver क्यों ना हो, जहाँ जहाँ पुलिस Driver निकलता है वहाँ पे शुरू से लेके आई-, ए, अंत करवाते हैं। ये नहीं है कि केवल रिटन एग्जाम का तैयारी करवा दिया उसके बाद छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। इंटरव्यू भी जरूरी है ना। रिटन एग्जाम में मान लीजिए सेवेंटी प्लस स्कोर कर लीजिएगा, यहाँ पच्चीस में से क्या आएगा, बारह आ जाएगा, दस आ जाएगा, तो ये किस काम का, कोई काम का नहीं ना। फाइनल सक्सेस कब माना जाता है, जब आपके हाथ में ऑफर लेटर आ जाए, ज्वाइनिंग, फाइनल ज्वाइनिंग हो जाए। ओके, तो यही फाइनल ज्वाइनिंग करवाने का जो जिम्मेदारी है Study with Crazy Guru लेती है। तो बस हमारे साथ बने रहिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और ई बुक नहीं लिए हैं तो ई बुक ले लीजिए। ये नंबर है, इसी नंबर पे अभी देखिए ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट चला है, मात्र एट्टी रुपीज़ में आपको सारा पार्ट वन और पार्ट टू दोनों सिलेबस, ऑल सिलेबस आपको दिया जाएगा। ओके, इंटरव्यू का इधर उधर मतलब किधर भी, ए, कहीं भी जाने की जरूरत नहीं, बस Study with Crazy Guru पे बने रहिए। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।